नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों साल 2020 का पहला Chandra Grahan 10 जनवरी 2020 को लगने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को बताएंगे कि चंद्र ग्रहण कब लगेगा, कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, भारत में दिखेगा कि नहीं, सूतक काल क्या होता है, सूतक कब से लगेगा, सूतक भारत में मान्य होगा कि नहीं, एवं चंद्र ग्रहण के समय क्या करें क्या नहीं। तो दोस्तों 10 जनवरी 2020 का पहला चंद्र ग्रहण से जुड़ी संपूर्ण जानकारी दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो शास्त्रों और ज्योतिष में चंद्र ग्रहण का काफ़ी महत्व है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार ग्रहण लगना अशुभ माना जाता है। खगोल विज्ञान के अनुसार जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के मध्य में आ जाती है तो सूर्य का प्रकाश चंद्रमा तक नहीं पहुंचता और यह स्थिति चंद्र ग्रहण कहलाती है। वर्ष 2020 में पहला चंद्र ग्रहण पहले माह अर्थात 10 जनवरी शुक्रवार के दिन लगेगा। यह चंद्रग्रहण भारत में देखा जा सकेगा। भारतीय समय अनुसार यह ग्रहण करीब दस बजकर सैंतीस मिनट पर शुरू होगा और 11 जनवरी रात्रि दो बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। ग्रहण की कुल अवधि 4 घंटे 6 मिनट की होगी। भारत के अलावा यह चंद्र ग्रहण यूरोप, अफ्रीका, एशिया और ऑस्ट्रेलिया में भी देखा जा सकेगा। भारत में दिखने के कारण सूतक काल भी मान्य होंगे। ग्रहण के सूतक काल का समय 10 जनवरी दोपहर एक बज के उनचालीस मिनट पे है, क्योंकि चंद्र ग्रहण से 9 घंटे पहले सूतक लग जाता है। दोस्तों सूतक काल क्या होता है? धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूतक काल वो समय होता है जिसमें कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। सूतक काल के समय मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं और पूजा पाठ भी नहीं की जाती है। सूतक काल सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण, दोनों ग्रहणों के दौरान लगता है। शास्त्रों के अनुसार कहा जाता है कि सूतक के दौरान ना ही भोजन पकाना चाहिए और ना ही ग्रहण करना चाहिए, क्योंकि प्राचीन मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के दौरान निकलने वाली किरणों से भोजन अशुद्ध हो जाता है। अब चलिए जानते हैं चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण के दौरान लगातार मंत्रों का जाप करना चाहिए। ग्रहण लगने से पहले खाने पीने की सभी चीज़ों में तुलसी का पत्ता डाल देना चाहिए, क्योंकि ये ग्रहण के नकारात्मक प्रभाव को दूर करता है। ग्रहण समाप्त होने के बाद पूरे घर में गंगाजल का छिड़काव कर घर को शुद्ध कर लेना चाहिए। ग्रहण के दौरान क्या नहीं करनी चाहिए? तो ग्रहण काल में किसी भी मंदिर में प्रवेश नहीं करना चाहिए और न ही घर के मंदिर में पूजा करनी चाहिए।
ग्रहण काल के समय पूजा स्थल को किसी पर्दे से ढक देना चाहिए। ग्रहण के सूतक काल शुरू होने के साथ ही भोजन नहीं करना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को विशेष ध्यान रखना चाहिए और ग्रहण के दौरान लेटना या हाथ पैर मोड़ कर नहीं बैठना चाहिए। ग्रहण के समय सोना भी वर्जित माना गया है। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.